नमस्ते, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल Majikirasoi में। आज की रेसिपी है एकदम सुपर टेस्टी Hara bhara kabab, जो रेस्टोरेंट स्टाइल में है, जो रेस्टोरेंट में बहुत ही महँगा स्टार्टर होता है और इसको खाना सब लोग बहुत पसंद करते हैं। और इसको आज हम, हम घर पे बनाएँगे एकदम आसान टिप्स एंड ट्रिक के साथ। तो पूरी वीडियो ज़रूर देखिए। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है। तो Hara bhara kabab बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बड़े से कटोरे में आधा लीटर पानी उबलने के लिए रख दिए हैं और उस जब उबल जाए तो उसमें जो हमने मटर छील के रखे हैं, एकदम फ्रेश मटर है ये, और उसको डाल दिया है सबसे पहले। फिर इसमें एकदम फ्रेश सा पालक डाल दिया है एक मुट्ठी। दोनों को दो तीन मिनट के लिए गर्म पानी में उबालेंगे, जिसको बोलते हैं ब्लांच करना। और फिर इसको जब उबल जाएगा, दो तीन मिनट हो जाएँगे, तो इसको हम ठंडे पानी में निकाल के जल्दी से रख लेंगे, ताकि इसकी कुकिंग बंद हो जाए और ये अपना कलर ना छोड़े और स्वाद भी बना रहे। तो ब्लांच करने से पालक और कोई भी हरी सब्जी का कलर बहुत ही सुंदर हो जाता है, अपना कलर नहीं वो छोड़ता है। तो इस तरह से जब ब्लांच कर लिया गर्म पानी में और उसको हम ठंडे पानी में डाल देंगे। तो पहले पालक डाल दिया है, अब इसमें मटर भी डाल देंगे। तो जल्दी से ये, ये लोग अपना कुकिंग बंद कर देंगे। तो गर्म पानी में जो उबल रहा था वो कुकिंग बंद हो जाएगा और एकदम फ्रेश रहेगा। और अब इसमें से एक तो एकदम ठंडा हो गया है ये, तो अब इसमें से हम निचोड़ के पालक को निकाल लेंगे। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, तो पालक को अच्छी तरह से पूरा पानी निचोड़ लेंगे और मटर को भी पानी से निकाल के दोनों साथ में रख लेंगे। और अब इसको हमने निकाल लिया है। देखिए मटर का कलर कितना सुंदर है, पालक भी एकदम ग्रीन ग्रीन दिख रहा है। और इसका थोड़ा बहुत भी पानी है वो भी निचोड़ लेंगे अच्छी तरह से और इसको मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे। इसको मिक्सी में डाल देंगे पालक और मटर, और इसमें दो मिर्ची, हरे मिर्च डाल लेंगे। अपने स्वाद के अनुसार मिर्ची कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें मटर भी डाल दिया है और इसको हल्का दरदरा पीसेंगे, एकदम फाइन नहीं पीसेंगे। ज़्यादा फाइन पीसेंगे तो वो एकदम पतला हो जाएगा, फिर उसका हमको टिक्की बनाने में थोड़ा मेहनत लगेगा। तो इस तरह से दरदरा ही पीसेंगे तो अच्छा सा Hara bhara kabab बन जाता है।
अब इसको हमने निकाल के रख लिया है। अब थोड़ा गैस की तरफ चलते हैं दूसरा प्रोसेस करने के लिए। तो गैस पे हमने पैन चढ़ा दिया है, उसमें थोड़ा सा तेल डाल दिया है, एक से डेढ़ चम्मच के लगभग। इसमें हम जीरा डाल लेंगे थोड़ा सा। जीरा चटक गया है। अब इसमें हम आधा शिमला मिर्च को एकदम बारीक काट लिया है और इसको इसमें हल्का फ्राई कर लेंगे। तो Hara bhara kabab में बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है शिमला मिर्च। तो इसको हल्का सा गला लेंगे तो खाने में अच्छा रहेगा। और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देते हैं तो जल्दी ये सॉफ्ट हो जाएगा। और इसको हल्का सा मीडियम फ्लेम पे भून लेते हैं। अब इसमें हम सूखे मसाले डाल देते हैं। तो थोड़ा एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा मिर्ची पाउडर। मिर्ची पाउडर अगर नहीं डालना है तो नहीं भी डाल सकते हैं, अगर तीखा नहीं पसंद है तो। तो और इसको हल्का सा फिर से फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम बहुत सारा धनिया पत्ती काट के डाल देंगे और उसको शिमला मिर्च के साथ, मसाले के साथ अच्छी तरह भून लेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। अगर आपको अभी नहीं तो इसको आप पालक और मटर के साथ भी पीस सकते हैं, अगर खड़ा नहीं डालना है तो। तो दोनों में सेम ही रहेगा, स्वाद में फ़र्क ज़्यादा नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से हम इसको भून लेते हैं मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें हम जो पालक और मटर को पीस के रखा था वो भी इसमें डाल देंगे। जो इसमें थोड़ा बहुत भी मॉइस्चर रह गया होगा वो सूख जाएगा तो अच्छा रहेगा। इसको अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पे ही भून लें। चार से पाँच मिनट हमको भूनते हुए हो गया है। देखिए सूख गया इसका पानी सारा, ड्राई हो गया है। अब इसका गैस बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए डाल देते हैं। ये हमारा ठंडा हो गया है। अब इसमें ग्रेट किया हुआ पनीर डाल लेते हैं और थोड़ा आलू मैश करके, मीडियम साइज़ का दो आलू बहुत है, नहीं तो फिर आलू आलू जैसा लगेगा। और इसमें ये डाल दिया हमने अदरक लहसुन का पेस्ट और इसमें ये डाल दिया हमने तीन चार चम्मच ब्रेड क्रम्स और इसमें दो चम्मच हम कॉर्नफ्लोर डाल देंगे।
अब स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल लेते हैं और अब इसमें गरम मसाला जो बहुत अच्छा स्वाद देगी और इसमें चटपटा इसको बनाने के लिए चाट मसाला डाल लेंगे और इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी मिला देंगे रगड़ के। कसूरी मेथी से इसका स्वाद दुगना हो जाता है, बहुत ही टेस्टी हो जाता है। अब इसको अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिला लेंगे। चम्मच से नहीं हो रहा है तो हाथ से भी मिला सकते हैं। हाथ से अच्छी तरह से सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी। ये हमने अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। एक डो की तरह ये तैयार हो गया है। अब इसका हम गोल गोल टिक्की के जैसा बनाएंगे, जैसा कि हरा भरा कबाब होता है शेप में। तो हाथ में थोड़ा तेल लगा लेंगे और थोड़ा थोड़ा ये मिश्रण लेकर के उसको गोल बनाएंगे, हल्का सा दबाते हुए, ताकि सब एक साथ हो जाए। अच्छे से शेप दे देंगे इसको, चारों तरफ से चिकना कर लेंगे गोल घुमा के। इस तरह से हम सारे मिश्रण का टिक्की बना के रख लेते हैं। ये हमने सारा बना के रख लिया है। तो जैसा आप रेस्टोरेंट में देखते हैं ना, हरे भरे कबाब के ऊपर काजू लगा रहता है, तो वही लुक देने के लिए हमने इस पे काजू लगा दिया है। काजू को बीच से आधा आधा करके हर एक टिक्की पे ये काजू हमने लगा दिया है, जो बहुत ही अच्छा लुक दे रहा है। तो अब चलते हैं इसको सेंकने के प्रोसेस में। तो गैस पे हमने पैन चढ़ा दिया है। तो इसको आप सैलो फ्राई भी कर सकते हैं, डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो हमने इसको सैलो फ्राई किया है, डीप फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने सारे मसाले को भून के रखा है। तो ये बहुत ही अच्छे से सैलो फ्राई में ही पक जाएगा। सिर्फ इसमें थोड़ा सा कलर देना है, थोड़ा सा पका लेना है सब एक साथ। तो इस तरह से हम सारे टिक्की को डाल देंगे और उसको मीडियम फ्लेम पे सेकने देंगे। और जब एक तरफ से हल्का ब्राउन हो जाएगा, पक जाएगा, तो उसको पलट लेंगे। तो ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है, दो तीन मिनट में ही नीचे से ये हल्का ब्राउन हो गया है। तो इसको हम पलट लेते हैं।
तो बहुत ही अच्छा कलर आया है और खा के देखिए, बना के देखिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट है। तो इसी तरह के मज़ेदार चटपटी रेसिपी देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और अच्छा लगता है तो लाइक भी करें और कमेंट तो ज़रूर ही करें। ये देखिए कितना सुंदर आया है और अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स में इसको शेयर करें। तो अब टिक्की के साथ खाने के लिए थोड़ा चटनी बना लेते हैं। ये देखिए कितना सुंदर आया है, है ना। तो अब चटनी भी बना लेते हैं। तो धनिया की दही वाली चटनी बनाएंगे। तो उसके लिए हमने धनिया ले लिया है मिक्सी में और इसमें तीन चार लहसुन, थोड़ा सा अदरक, दो तीन मिर्ची, नमक, नींबू सब अच्छे से डाल लेंगे और, और थोड़ा दो चम्मच इसमें दही डाल देंगे, जो बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा और Hara bhara kabab को पचने में भी मदद करेगा। ये चटनी बहुत ही टेस्टी होता है, तो घर पे बना के ज़रूर देखिए। तो ये हमारा चटनी तैयार है। अब इसको सर्व करते हैं Hara bhara kabab के साथ। तो कोई भी गेस्ट आए तो झटपट आप बना के दे सकते हैं। रेस्टोरेंट का महंगा से महंगा स्टार्टर आप घर पे बना सकते हैं इस तरीके से। तो एज it is follow करेंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। थोड़ा सा टेस्ट कर लीजिए और मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.